नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर एस के अग्रवाल आप सभी का ज्योतिष सुख समृद्धि उपाय में स्वागत करता हूं। साथ ही आप लोगों से मिल रहे प्रेम का दिल की गहराई से अभिनंदन करता हूं। आज यह वीडियो बहुत खास होने वाली है। हम इस वीडियो में बात करेंगे कि यदि जातक का जन्म मिथुन लग्न में हुआ है और वह जीवन में कितना भी धनवान क्यों ना हो, उसकी आर्थिक स्थिति कितनी भी सुदृढ़ क्यों ना हो, परंतु यदि उसकी जन्म कुंडली में कुछ इस प्रकार के योग हैं जिन्हें हम दरिद्र योग कहते हैं, तो उसको जीवन में कभी ना कभी आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ेगा। उसको भारी नुकसान जीवन में निश्चित होगा। साथ ही धन के मामले में जातक को कभी ना कभी भारी नुकसान उठाना पड़ेगा, ऋणग्रस्त भी हो सकता है। कुल मिलाकर जीवन में धन को लेकर परेशानियां बनेंगी। मैं डरा नहीं रहा, केवल ऐसे दरिद्र योगों को बताना चाह रहा हूं कि यदि आपकी कुंडली में है तो आपको उपाय करना चाहिए ताकि हम उस स्थिति में कभी ना पहुंचे। और मैं ईश्वर से प्रार्थना भी करता हूं कि हमेशा आप पर प्रभु की कृपा बनी रहे। वीडियो को आरंभ करते हैं और समझते हैं। मिथुन लग्न में अष्टमेश, तो मिथुन लग्न में अष्टमेश हुए शनि यदि शत्रु क्षेत्री हैं या फिर नीच राशिगत है। नीच राशिगत का मतलब हुआ कि वह एकादश भाव में बैठ जाए मेष राशि में, या कुंडली में शनि अस्त हो तो जातक को जीवन में अचानक धन की हानि उठानी पड़ती है। दूसरी बात, मिथुन लग्न में अष्टमेश शनि वक्री होकर कहीं भी बैठे हो या अष्टम स्थान में कोई भी ग्रह वक्री होकर बैठ जाए तो जातक को जीवन में अचानक धन हानि का योग बनता है। चलता काम, व्यापार, नौकरी खराब हो जाता है। ऐसे जातक को धन के मामले में परिस्थितिवश अचानक भारी नुकसान उठाना पड़ता है। तीसरी बात, मिथुन लगन में लाभेश, तो लाभेश हुए मंगल यदि छठे, आठवें या बारहवें स्थान में हो, साथ ही यदि लाभेश अस्त हो या पाप पीड़ित हो तो जातक को दरिद्रता का सामना जीवन में करना पड़ता है। चौथी बात, मिथुन लगन में धनेश, धनेश मतलब चंद्रमा अस्त हो या फिर नीच राशि में हो, तो चंद्रमा वृश्चिक राशि में नीच के होते हैं, इसका मतलब यदि चंद्रमा छठे स्थान में बैठे हो तथा धन स्थान एवं अष्टम स्थान में कोई पाप ग्रह हो तो जातक सदैव ऋणग्रस्त रहता है, कर्ज उसके सिर से उतरता नहीं। कितना भी धन कमा ले वह फजूल के कार्यों में या जिम्मेदारियों में खर्च होता रहेगा। पांचवी बात, लग्न कुंडली में जहां गुरु बैठे हैं तो गुरु से यदि चंद्रमा छठे, आठवें या बारहवें भाव में हो, यानी जहां गुरु बैठे हैं उससे चंद्रमा की पोजीशन छठी हो, आठवीं हो या बारहवीं हो, तो सकट योग बनता है, जिसके कारण व्यक्ति को सदैव धन का अभाव बना रहता है, धन की कमी महसूस करता है। कुछ इस प्रकार की जिम्मेदारियां, कुछ इस प्रकार की परिस्थितियां जीवन में बनती हैं कि कमा चाहे वह जितना भी ले, परंतु धन में बरकत महसूस नहीं होती। छठी बात, मिथुन लगन के द्वितीय भाव में पाप ग्रह हो तथा लाभेश मंगल यदि छठे, आठवें या बारहवें स्थान में हो तो भी जातक को जीवन में कभी ना कभी दरिद्रता का सामना करना पड़ता है। ऐसी परिस्थिति अवश्य बनती है कि जब धन की भारी कमी वह महसूस करे। मिथुन लगन में लग्नेश यानी बुध यदि छठे, आठवें या बारहवें स्थान में हो एवं सूर्य वृश्चिक, मकर या वृषभ राशि में हो तो ऐसे जातक पर कर्ज बना रहता है। धन के मामले में जातक कमजोर रहता है, जातक को धन की जवाबदारी देनी पड़ती है। बात आती है आठवीं बात, यदि मिथुन लगन में दशम भाव का स्वामी गुरु छठे, आठवें या बारहवें स्थान में हो तो जातक को मेहनत का पूरा लाभ नहीं मिलता। मेहनत चाहे जितनी भी कर ले, परंतु सत्तर पैंसठ परसेंट रिजल्ट ही प्राप्त कर पाता है। जातक का भाग्योदय भी ज्यादातर जन्म स्थान छोड़ने पर होता है और जातक को जीवन में धन की एक कमी सी महसूस होती है। बात आती है अगले दरिद्र योग की। यदि षष्ठेश यानी षष्ठेश हुए मंगल व पंचमेश यानी हुए शुक्र की किसी भी भाव में युति हो रही हो तो भी जातक को जीवन में कभी ना कभी दरिद्रता का सामना करना पड़ता है। दसवीं बात व अंतिम बात, यदि मिथुन लगन में धनेश, धनेश यानी चंद्रमा छठे, आठवें या बारहवें स्थान में हो तो यह एक धनहीन योग है।
ऐसे जातक का मन बहुत ही असंतुष्ट रहता है। मकान का सुख, वाहन का सुख, इस सुख से वह कभी संतुष्ट नहीं हो पाता। घड़े में छिद्र होने जैसा है। ऐसा घड़ा जिसमें छिद्र हो, पानी ठहर नहीं पाता। ठीक उसी प्रकार उस जातक के पास भी धन कभी ठहर नहीं पाता। उम्मीद करता हूँ जो मैंने आपको योग बताए वह योग आपको समझ में आए होंगे। यदि आपकी कुंडली में ऐसा कोई योग है तो मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप उसका समय रहते उपाय करें ताकि जीवन में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी आप भाई बहनों पर ना बने। साथ ही यदि आप अपनी कुंडली का संपूर्ण विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो मैंने संपर्क सूत्र दिया है, आप संपर्क कर सकते हैं। एक छोटा सा शुल्क अदा करके आप घर बैठे सुविधा प्राप्त कर सकते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, आप हमसे जुड़े रहें। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। अब इजाज़त चाहता हूँ। जय श्री राम।